नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Investment Ka Funda चैनल में। तो दोस्तों, यदि आपने अडानी पावर के रिजल्ट नहीं देखे हैं तो वीडियो चैनल पर डाल दिए मैंने, उसका पूरा रिजल्ट एनालिसिस करके आपको समझ में आएगा कि कंपनी के रिजल्ट किस तरह के रहे, कैसे रिटर्न बनाकर दे चुकी है। और अभी हम बात करेंगे एक और कंपनी के रिजल्ट के बारे में। कंपनी का नाम आपको मैं पहले बता देता हूँ, कंपनी का नाम है फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशंस इंडिया, यानी कि एफएसएल के नाम से भी इस कंपनी को जानते हैं, फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशंस लिमिटेड। और ये कंपनी पीछे इस तरह से फेमस रही क्योंकि इसमें मिस्टर राकेश झुंझुनवाला की अच्छी खासी जो है मतलब शेयर होल्डिंग थी, उन्होंने काफ़ी अच्छा खासा Investment इसमें किया हुआ था। बीच में उन्होंने अपना स्टेक जो है बेच दिया था। तो अब इस कंपनी के बारे में बात करते हैं। पहले मैं आपको छोटा सा बिजनेस मॉडल इसका बता दूं तो ये जो है बिजनेस सपोर्ट प्रोवाइड करता है काफ़ी सारी कंपनीज़ को, यानी कि बिजनेस प्रोसेस मैनेजमेंट को करने के लिए हेल्प प्रोवाइड करता है, जैसे कि banking, financial services, customer services, telecom, media and health care, इस तरह के सेक्टर्स को ये जो है प्रोसेस में मदद प्रोवाइड करता है। सीधी सी बात ये है, जैसे कि आधार बनाने वाली कंपनी आधार कार्ड, या बैंकिंग में एटीएम वाली कंपनीज हो गई, इस तरह की सर्विस और बिजनेस सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं ये कंपनीज। अब चलिए बात करते हैं कि इसके रिजल्ट कैसे रहे हैं फर्स्ट क्वार्टर के, पिछले क्वार्टर के और कंपेरेटिवली कैसे रहे हैं ओवरऑल रिजल्ट। तो पहले हम बात करेंगे इनकम की, टोटल इनकम कितनी रही है। मिलियन में वैल्यू दी है, लेकिन हम सीधा सीधा इसको जैसे लिखी है वैसे ही वैल्यू पढ़ेंगे। चौदह हज़ार सात सौ सतासी, यानी कि चौदह हज़ार सात सौ सतासी यहाँ पर इनकम आई है। इससे पहले कितनी थी? पंद्रह हज़ार चार सौ पैंतीस, यानी कि इनकम जो है लास्ट क्वार्टर के मुकाबले डाउन हुई है। अच्छा, पिछले साल कितनी थी? पिछले साल थी देखिए चौदह हज़ार आठ सौ सैंतालीस, चौदह हज़ार आठ सौ सैंतालीस की कितनी हो गई इस बार? चौदह हज़ार सात सौ सतासी। तो यहाँ पर भी quarter on quarter plus year on year income में स्लाइटली गिरावट देखने को मिल रही है आपको, जो कि कंपनी के लिए अच्छा साइन नहीं है। अब देख लेते हैं कि एक्सपेंस के हो सकता है कि एक्सपेंस कम आए हो, तब भी बड़ी अच्छी बात है। यदि एक्सपेंस कम करके कंपनी अपना प्रॉफिट निकाल ले कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्सपेंस कितना है इस बार? तेरह हज़ार सात सौ उनतालीस के। पिछली बार कितने थे? तेरह हज़ार आठ सौ पचहत्तर के। एक्सपेंस ऑलमोस्ट लास्ट क्वार्टर के बराबर हैं, प्लस तेरह हज़ार एक सौ तिरानवे के थे लास्ट ईयर, यानी कि जून दो हज़ार इक्कीस में। तो एक्सपेंस तो ऑलमोस्ट कोई ज़्यादा बड़ी गिरावट नहीं है एक्सपेंस में, लेकिन यदि आप देखोगे तो वहाँ पर इनकम में भी गिरावट है। एक्सपेंस इस बार बढ़कर ही आए हैं। देखिए इनकम भी गिरी है, लेकिन लास्ट ईयर के मुकाबले एक्सपेंस भी बढ़ गए हैं। तेरह हज़ार एक सौ तिरानवे से तेरह हज़ार सात सौ उनतालीस पहुँच गए हैं। तो रिजल्ट जो है ख़राब रहने की उम्मीद है। यहाँ से देखते हैं नेट प्रॉफिट कितना निकल कर आया कंपनी का। नेट प्रॉफिट देखेंगे उसके बाद आपको अंदाज़ा लगेगा। देखिए नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये वाली जो लाइन है, 850 का प्रॉफिट निकल कर आया। पिछले क्वार्टर में कितना था? तेरह सौ तेईस का था। तो तेरह सौ तेईस से आठ सौ पचास कितनी गिरावट है देखिए। लास्ट ईयर सेम क्वार्टर कितना था? तेरह सौ छत्तीस। यहाँ पर कितना है? तेरह सौ छत्तीस का गिर का कितना हो गया? आठ सौ पचास। तो यहाँ पर मोटा मोटा लगभग पाँच सौ, आप इसको मिलियन में मान लीजिए, इतने पाँच सौ मिलियन की गिरावट है, यानी कि तेरह सौ छत्तीस से आठ सौ पचास पहुँच गया। गिरावट है अच्छी खासी कंपनी के नेट प्रॉफिट में, इनकम में प्लस एक्सपेंस में कोई गिरावट नहीं आई। इसी कारण से कंपनी सफ़र कर रही है। अब आपको दिखाता हूँ इसका ईपीएस क्या है।
ईपीएस देख लेते हैं। देखिए ईपीएस जो है कंपनी का रहा है 1.25, पहले कितना था 1.95, लास्ट ईयर कितना था 1.98, यानी कि यहाँ से यहाँ गिरा और जी यहाँ तो बिल्कुल ही गिर गया आप, 1.25 आ गया, लगभग 2 से 1.25। तो ईपीएस में कंपनी की गिरावट देखी जा रही है यहाँ पर फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशंस यानी कि एफएसएल। इस तरह की जो कंपनी होती है ना, स्मॉल कैप, मिड कैप, इस तरह की कंपनीज में आपको कई बार इस तरह की सिचुएशंस देखने को मिल सकती है। ज़्यादा रिस्की रहती हैं। पहले कंपनी ने अच्छे रिटर्न बना कर दिए हैं ये, अभी आगे भी ऐसा कुछ नहीं है, आगे भी कुछ ऑर्डर्स मिलेंगे कंपनी के, बिजनेस अप्रूवल्स अच्छे से होंगे, एसोसिएशन सही चलेगा, तो हो सकता है कंपनी ट्रैक पर आ जाए। लेकिन बोलेगा कौन, कोई नहीं बोल सकता। अभी तो देखने में रिजल्ट ख़राब ही लग रहे हैं अभी। अरे यदि मेरी रिकमेंडेशन मैं अगर बोलूँ तो रिजल्ट अभी तो मुझे तो अच्छे नहीं लगे कंपनी के, थम्स डाउन करने वाले रिजल्ट हैं। एफएसएल के रिजल्ट इस बार अच्छे नहीं आए हैं। नेक्स्ट क्वार्टर में देखते हैं क्या होता है। अब आपके पास यदि शेयर है तो आप क्या करने वाले हो, आपका क्या डिसीजन है, आपको रिजल्ट कैसे लगे, आप अपनी राय भी कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much, please keep watching investment का फंडा। जय हिंद, जय भारत।